बोलाए ये आज तो बहला बात मत करो तो कौन हो गरामी ना पन्का समीति पर देखिंगे ना है तो नमस्कार दोस्तों मैं सिकंदर्शे उध्रियाब सभी को बहुत बहुत स्वागत करता हूँ आज फिर से बहुत होगी परधान मंत्री आवास युजना पर क्योंकि कि बैसाली में एक बीडियो ने लाभुक के घर पहुँचे हैं लोग मारने की धमकिया दे रहे हैं गाउवाले गाउवाले बोल रहे हैं कि मारेंगे भी घुस खोर बताते हैं यही अस्तितो रह गई है बीडियो साहब आपकी आपकी ही नहीं 95% ऐसे बीडियो हैं जो की घुस लेते हैं छोटा छोटा कामों में तो बहुत कम लेते होंगे लेकिन परधान मंत्री अवास योजिना में 1,20,000 जो सरकार दे रही है उसमें से 30,000, 40,000 तीन इंस्टॉलमेंट में मिलता है तो तीनों इंस्टॉलमेंट में से हर एक इंस्टॉलमेंट पर पैसा बाना गया है कहीं कहीं तो एक ही बार में ले लिया जाता है गंभीर समस्या बनती जा रही है घुस्खोरों कम से कम ध्यान दो ये वीडियो जो देख रहे हो आप लोग ये बैसाली का है जो की वीडियो साहिब डिरेक्ट पहुंचे हैं घर के पास लाभुक के पास और ग्रामीन ने घेर लिया है अरे कम से कम अपना स्थीतो बचाओ कम से कम 40 के लगभग ता पीमेंट होगा आज पास थोड़ा इधर उधर यही अस्थीतो रह जाएगी कोई भी परतिनिधी हो कोई भी सरकारी पद पकारिड़त हो और ऐसा काम घिनावना काम करोगे आप लोग कोई जद्देगा कोई नहीं जद्देगा अपना गरिमा को परकरार रुखे यह तो एक बैसाली का घटना है हो सकता है आप लोग के भी छेतर में हो सके हो जाए यह कौन जनता है कोई ठेक नहीं है जनता की रूख जनता की मूमेंट कब किधर पलट जाए आप समझते होंगे आप लोग यहीं समझते होंगे कि हम ही तेज है नहीं सोचल मीडिया का जबाना है सब तेज है ऐसा कोई नियम नहीं है कि लोग नहीं जानता होगा नहीं जानता होगा तो जान जाएगा आईए दिखाते हैं आप लोगों को फूल वीडियो क्या क्या घटना हुआ है इन वीडियो साहिब के साथ इस ग्रामीड ने यहां के ग्रामीड जनता ने क्या क्या किया है इन लोगों के साथ आईए देखिए हो सकता है आप पर भी पढ़ सकता है वीडियो साहेब इस बिहार के जितने भी वीडियो लोग हैं बलग पदा दिकारी हो सकता है आप लोगों को भी कोई घेर सकता है आप लोगों को भी कोई घेरेगा ये कोई जरूरी नहीं है कि आप बचे हैं तो नहीं कोई घेरेगा नहीं कोई पकड़ेगा पकड़ेगा गलत गलती है आप गलती किजिएगा फंसना तो तय है आज लिकल गए कल लिकल गए करना एक दिन जरूर आप लोग फंसेंगे यह सत्य है सुधर जाईए कुछ लोग तो ऐसे भी है दलाल जो कि कोलोनी में नाम जुड़वाने के लिए भी पैसा ले लेते हैं अपना पद को कम से कम समहाली है गरिम्या को बचाईए जब आप ही करॉप्ट रहेंगे तब के नीचे वाले लोग तो और से रहेंगे करॉप्ट बताईए इनको अम्मारने के लोग धम की दे रहे हैं चैकोई हांत उठा देगा तो क्या किजिएगा उसमें बोल रहा है कि हमा कोई पुरुफ आपके पास कि ग्रामीड जानता की अधिकार है आपको जानने के लिए आप पॉब्लिक सर्भेंट है पूरे बिहार की यही स्थिती है हमारी सरकार जानती है यही कि हम कलोनी दे रहे हैं और लोग आशा से बना रहे हैं एक लाखा 20,000 रुप्या ग्रामीड शेत्र में दे रहे हैं और 30,000 वही लोग ले लेता है 90,000 बजता है 90,000 में क्या आप एक रुम बना लेंगे असंभव है का किया जाएं यही दुनिया के दस्तूर है घूसे लेकर चलना है और चलाना है लोगों को कोई देखने वाला नहीं है और एक न्यक दिन तो परदा फास होगा ही ज़िए आदमी बना ने रहाए पैसा मिला यहां पर कुछ लोग के दूहाड़ा पैसा लिया जाड़ा है इसलिए हम जाच ने क्या मुद्द आज इसे पैसा क्या लिया जा रहा है हम आपको क्या अभी जाच कर रहे हैं नहीं नहीं आप यहां पुछेंगे ना आप प्रूफ है कि आपने पैसा लिया है मेरे पास पूरूफ है कि आपने पैसा लिया है आप गलत किजिए अब लाइए जादा में बोलना चाहता हूं धन्यवाद